નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો, આજે આપણે ધોરણ સાત વિષય હિન્દી કાવ્ય એક બેટી જોઈશું. વિદ્યાર્થી મિત્રો, शुरू करते हम काव्य एक बेटी। यह एक काव्य है, तो इस कविता में हम इस कविता का सरल अर्थ और शब्दार्थ देखेंगे। तो शुरू करते हैं। पढ़ना लिखना, तरक्की करना एवं दुनिया में उजियारा फैलाना में फैलाने में नारी कभी पीछे नहीं रही। वह खुद स्वाभिमान से जीकर स्वनिर्भर बन सकती है। वह सम्मान की अधिकारिणी है। समाज व राष्ट्र की उन्नति में नारी महत्वपूर्ण योगदान दे सकती है। तो इस प्रस्तुत कविता में एक बालिका की आशा एवं भावनाओं की अभिव्यक्ति द्वारा उसके आत्मविश्वास को व्यक्त किया गया है। तो इस प्रस्तुत कविता में हम एक बालिका है जो बेटी, उसकी आशा और भावना की जो अभिव्यक्ति है, अभिव्यक्ति द्वारा उसके आत्मविश्वास को व्यक्त किया गया है। तो हम कविता द्वारा देखेंगे। तो हम शुरू करते हैं कविता। बेटी हूँ मैं बेटी, मैं तारा बनूंगी, तारा बनूंगी, सहारा बनूंगी। क्या कहती है ये बेटी कि मैं बेटी हूँ, मैं अपना विकास खुद करूँगी, मैं दूसरा का सहारा बनूंगी, मैं अपना विकास करके सहारा बनूंगी। सहारा यानी किसी का आश्रय, आधार। तारा बनूंगी यानी श्रेष्ठ बनूंगी, मैं अपना स्व विकास करूंगी, अपना विकास करूंगी। सहारा बनूंगी, उन्हें आश्रय दूंगी। मैं बेटी हूँ, मैं किसी से काम नहीं, कम नहीं हूँ। कि मैं बेटी हूँ, मैं किसी से कम नहीं हूँ, मैं और किसी का सहारा बनूंगी। आगे, गगन पे चमके चंदा, मैं धरती पे चमकूंगी, धरती पर चमकूंगी, मैं उजियारा करूंगी। कि जिस तरह गगन यानी आकाश, जिस तरह आकाश में चंदा चमकता है, चांद चमकता है, उसी तरह मैं धरती पे चमकूंगी। ऊपर आकाश में चांद चंदा चमकता है तो मैं धरती पर चमकूंगी, धरती पर चमकूंगी, मैं उजियारा करूंगी और फिर धरती पर चमक चमकूंगी और चारों तरफ अपना प्रकाश फैलाऊंगी, चारों ओर मेरा यश फैलेगा। प्रकाश यानी यश, मेरी जो मैं आगे बढ़ूंगी, मेरा यश है वो यश फैलेगा, मेरी कीर्ति फैलेगी। मैं बेटी हूँ, मैं किसी से कम नहीं हूँ, मैं बेटी हूँ।
आगे की लिटी देखते हैं हम, आगे की पंक्ति, पढ़ूँगी लिखूँगी मैं मेहनत करूँगी। बेटी क्या कहती है कि मैं पढ़ूँगी लिखूँगी और मेहनत करके आगे बढ़ूँगी, अपने पाँव चलकर मैं दुनिया को देखूँगी। अपने पाँव देखना यानी आत्मनिर्भर बनना। मैं अपने आप आत्मनिर्भर बनूँगी और पढ़ लिख कर मैं दुनिया के व्यवहारों को देखूँगी और समझूँगी। दुनिया को देखूँगी, मैं दुनिया को समझूँगी और दुनिया के जो व्यवहार है, व्यवहारों को मैं देखूँगी और उसे समझूँगी। मैं बेटी हूँ, मैं बेटी मैं बेटी हूँ, मैं किसी से कम नहीं हूँ। फूल जैसी सुंदर मैं बागों में खिलूंगी। बेटी क्या कहती है कि जिस तरह बाग में सुंदर फूल खिलते हैं, कि जिस तरह बाग में सुंदर फूल खिलते हैं, उसी तरह मैं खिलूंगी। तितली बनूंगी मैं हवा को चूमूंगी। तो उसी तरह ये दुनिया रूपी बाग है कि जिस तरह बाग में फूल खिलते हैं, उसी तरह ये दुनिया रूपी एक बाग है और बाग में मैं खिलूंगी। और तितली बनूंगी मैं हवा को चूमूंगी और फिर मैं खिलूंगी और अपने कार्यों से जीवन में सुगंध फैलाऊंगी। के जिस तरह तितली हवा में उड़ती है तो उसी तरह मैं प्रगति करती हुई अपनी मंजिल पर पहुंच जाऊंगी। तो उसी तरह मैं अपनी प्रगति करूंगी और अपनी मंजिल तक पहुंचूंगी। हवा को चूमूंगी, नाचूंगी, गाऊंगी और मंजिल पर पहुंचकर मेरा दिल नाच उठेगा कि जब मेरा मैं मंजिल मेरी अपनी मंजिल तक पहुंचूंगी तो मेरा दिल खुशी से नाच उठेगा और खुश होकर गाने लग जाएगा। बेटी हूँ मैं बेटी, मैं बेटी हूँ, मैं किसी से कम नहीं हूँ। तो यह कविता का भावार्थ था। तो अब हम आगे इस कविता का शब्दार्थ देखते हैं। सहारा यानी आश्रय, आधार। आगे गगन यानी नभ, नभ यानी आकाश। चमकना यानी जगमगाना, उन्नति करना। उजियारा तो उजाला, प्रकाश। उजियारा यानी उजाला, प्रकाश। तितली यानी रंग बिरंगी उड़ता पतंगा, पतंगियो, जिसे हम गुजराती में बोलते हैं पतंगियो। आगे मुहावरे, मुहावरे में यहाँ दो मुहावरे हैं। तारा बनना यानी श्रेष्ठ बनना, अपने पाँव पर चलना यानी आत्मनिर्भर बनना। तो विद्यार्थी मित्रों, यहाँ हमारा कविता का भावार्थ और शब्दार्थ मुहावरे समाप्त होते हैं। आगे का अभ्यास और स्वाध्याय हम नए वीडियो में देखेंगे। धन्यवाद।